अब 9 देखते हैं अब 9 में देखो क्यूब एक है फेक्टर पहले करने की कोशिश करनी है तो 9 हमारे जो गुश्चन है में इंट इसमें किसका करना है है कि थ्री एक्स फ्लस five अपन अफेक्टर कैसे होंगे दिखो एक्सक्यूब में अगर हम मलग Εंत्व त्रम में अगर एक्सप्लस फाइव तो क्या आएगा X-1 और इन दोनों में क्या करों माइनस 1 common ले लो तो ये भी तो X-1 आजाएगा कि नहीं आजाएगा बताओ तो ये क्या आजाएगा 3X प्लस 5 X स्क्वाइर माइनस 1 एक ब्रेकेट में और X-1 एक ब्रेकेट में तो 3X प्लस 5 अपन इसके A स्क्वाइर माइनस B स्क्वाइर का क्या होता है A प्लस B A माइनस B और ये तो X-1 पहले से ही है तो ये कितना आगया 3X प्लस 5 अपन X प्लस 1 X माइनस 1 का होल स्क्वाइर DX तो इसमें भी होल स्क्वाइर आगया यही बाला बन गया format अचा कुछ लोग कहींगे सर मेरा इधर आ रहा है और आप मेरा इधर आ रहा है यह ऐसा रहा देखो अगर तुम्हारा ऊपर कुछ है और नीचे X प्लस 1 और X माइनस 1 का जो होल स्क्वाइर तो मैं इसको कैसे ब्रेक करूंगा अगर अगर मानलो ऐसे लिख लिए निविटर में कुछ है पहले यह लटरम लिखा है तो लिखेगा एक पॉन पहले पावर वन लिखो गे प्लस बीए पॉन फिर पावर टू लिखो गे और फिर सी एपॉन रियरेंज हो जाएंगे और आपका और जो भी मैं कर रहा हूं या आप कर रहे हो तो सेम ही आंसर आएगा फैल आंसर सेम होगा ठीक है चलो इसको चेंज करते हैं कितना आए गई निमिरेटर की डिगरी कम है तो एप उन इक्स प्लसड़न प्लस B एपन इसको क्या करोगे पहले पापर बंस होगे और सी की साथ फोलिटरी दोगे dx अलग-अलग हम integration कर देंगे इनके तो इसमें a बाहर आजाएगा one upon x plus one condition इसमें b बाहर आजाएगा one upon x minus one condition c बाहर आजाएगा one upon x minus one का whole square का integration ठीक है तो one upon x condition क्या होता है log तो a log mod में x plus one x plus one plus b log mod में x minus one देखो इसका ठीक है इसमें क्या आजाएगा पहले power 2 अगर है तो उपर जाएगी पहले power तो plus c integration x minus one की power minus two और x की power n का हम फॉर्मल लगाएगे तो इस कितना आएगा x minus one की power minus two plus one upon minus two plus one और एक constant रम c1 हम ले लेंगे तो a log mod में x plus one plus b log mod में x minus one minus two plus one minus one आएगा वो बीच में आजाएगा वो minus लगा दिये वने फिर c और यह दो कितना आएगा x minus one की power minus two plus one minus one तो यह one upon x minus one ही तो होता है अगर पावर माइनस में तो यह नीचे आजाएगा x minus one और एक constant इंटरम c1 ठीक है अब आपको abc निकालना है तो abc को में यहां पुट कर लूँगा तो एक line खीच लेता हूँ यहां आगे solve करते हम लोग ठीक है इतने में मारा answer आ जाएगा जो है ठीक है यह जो चीजे क्या लिखा था a upon x plus one प्लस b upon x minus one plus c upon x minus one का whole square ही तो लिखा है lcm में क्या आएगा जो lhs में होता वही आता simple ठीक है तो lcm में हमारा आएगा x plus one x minus one का whole square तो a के साथ क्या आएगा x minus one का whole square क्योंकि यह कट जाएगा एक x minus one कट जाएगा तो यहां पर आएगा x plus one x minus one और c के साथ आएगा x plus one तो यह और यह कट गया 3x plus five is equal to a minus b का square होता है a square plus b square minus two a b a plus b minus b सीधा हम a square minus b square लिख सकते हैं यहां पर और यहां पर c x plus one अब इसको simplify करते हैं और solve करते हैं तो देख कितना आएगा यह 3x plus five is equal to a का multiply करो तो a x square one का यह one है ना a का multiply होगा तो a आएगा minus का 2 a x यह b x square minus का b फिरा c x plus c s आजएगा अब इन दोनों में x square common मिल रहे तो bracket में क्या आएगा a plus b इन दोनों में x common मिल रहे तो bracket में क्या आएगा minus का 2 a plus c तो x square common लिए तो a plus b x common लिए तो minus 2 a plus c और a minus b plus c यह सब हमारा ही नहीं x square तो जीरो यहां पर माइनस का 2 a plus c है और यहां पर कोफिशन कितना है थरी है तो यहां पर a minus b plus c कितना है constant term है तो a minus b plus c जो है वो किसके एक्वल हो जाएगा 5 के तो यहां से क्या करना चाहिए हमें बी निकाल लो सबसे जी पड़ेगा बी को निकालना तो यह किस माइनस यह आ जागे आ गया तो यह और सी में केशन है तो हम इधर भी बी को पुट कर दें अगर माइनस एस वाले मैं तो यह भी तो एऔर सी में आ जाएगी केशन दिखो इस करते हैं यह 8-15 बी के लिफ दो मैनस एप लूसी इसकुल टूफाइब यह माइनस मैनइस पलस ए हो जाएगा तो टू प्लस इसकुल टूफव ejerc noon लो तो माइनस का टूए पलस एपलस एफ लूट यह यह कट गया तो टूसी इत लिट तो सी कितना आ गया 4 आ अब C को रख दो तो A मिल जाएगा चलो इस वाले में रख दे हैं तो माइनस का 2A प्लस का सी हमारा 4 है इसक्लिटी तो माइनस बन आएगा माइसमा उसकटेगा तो और अगर एवन बाइटू है तो बी कितना होगा मैनस वन बाइटू आएगा चलो पुट करते हैं देखते हैं और अपना अंसर एह हमारा वन बाइटू लॉग मॉड में X प्लस बन भी हमारा है माइनस वन बाइटू लॉग मॉड में X-1 C के रूफ 4 आई है तो माइनस का 4 अपोन X माइनस 1 प्लस का कॉंस्टेंट C1 ठीक है इसमें आप 1 बाइ 2 कॉमन लेके लॉग की प्रॉपर्टी लगा सकते हैं और यह नहीं भी लगा रखी लगा लेते हैं तो 1 बाइ 2 कॉमन लिया तो ब्रेकेट में आएगा लॉग X प्लस 1 माइनस लॉग X माइनस 1 और यह माइनस का 4 अपोन X प्लस X माइनस 1 प्लस का C1 तो 1 बाइ 2 लॉग लॉग M माइनस लॉग N लॉग M अपोन N ठीक है माइनस का 4 अपोन X माइनस 1 प्लस C1 तो यहीं आपका अंसर आ रहा है ठीक है संजमाया है किलियर जल रहा सब कुछ पक्का कर लो इसको अब इसके बाद जो questions है वो next lecture में करेंगे ठीक है तो इस lecture में नाइन को श्रूंस तक कर लिया तो आई हूप आपको यह सेशन अच्छा लगा और आपको कुछन समझ में आए और सब्सक्राइब लाइक जिरू कर देना और कमेंट सेक्षन बताना यह लेक्च्छर कैसा लगा मिलते नेक्ष वीडियो तब तक अपना ख्याल रखें पढ़ाई करते हैं लाश्ट में की बात बोलूँगा कि आप सभी सफल हो दन्यवाद